जनपद पौड़ी के श्रीनगर क्षेत्र में गुलदार की दहशत के बीच वन विभाग को बड़ी सफलता मिली है। यहाँ ग्लास हाउस मोहल्ले में एक मादा गुलदार शावक वन विभाग के पिंजरे में बीती रात कैद हो गई। जहां बता दें कि श्रीनगर ग्लास हाउस मोहल्ले में एक चार वर्षीय मासूम को गुलदार ने मार डाला था, जिसके बाद से ही श्रीनगर में गुलदार की दहशत फैली हुई है। फिलहाल वन विभाग की टीम के पिंजरे में मादा गुलदार शावक कैद हुई है, जिसे वन विभाग की टीम नागदेव रेंज लेकर आई है। वहीं इस मामले में डीएफओ गढ़वाल वन प्रभाग अनिरुद्ध स्वप्निल का कहना है कि गुलदार शावक आदमखोर है या नहीं, इसका पता लगने का वक्त अभी हुआ नहीं है और पता लगने तक वन विभाग टीम की गश्त और शिकारी दल गुलदार प्रभावित क्षेत्र में तैनात रहेगा। पौड़ी से मुकेश बछेती की रिपोर्ट।
दिनांक चार को जब श्रीनगर में घटना हुई थी उसके पश्चात हम लोगों ने क्षेत्र में तीन पिंजरे लगा दिए थे। उसी क्रम में जो है रात कल दस तारीख को रात में रात के समय में एक गुलदार पिंजरे में कैद हुआ है। अभी जब उसको हम लोग देख रहे हैं तो ये मादा गुलदार है। एग्जैक्ट उम्र अभी बताना उचित नहीं होगा। इसकी जो है हम लोग जब सैम्पलिंग करेंगे उसके बाद ही पुष्टि हो पाएगी कि क्या ये वही गुलदार है। और जब तक हमारी सैम्पलिंग कंप्लीट नहीं होती हम लोग गुलदार को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते। हमारी गश्त और बाकी जो भी कार्रवाई हमारी चल रही है वो निरंतर रूप से चलती रहेगी।